तो आज के इस वीडियो में हम html को लेकर hypertext markup language को लेकर यहाँ पर computer questions करने वाले हैं और junior office assistant IT exam में और computer exam में आपको जाएगो computer operator exam में आपको यह देखने को मिल सकते हैं तो यह चले वीडियो के शुरू करते हैं उससे पहले अगर आप टेलीग्राम को जॉइन नहीं किता टेलीग्राम को जॉइन किज़े लिंक उसका description box में आसा आप जॉइन कर सकते हैं आपको हर एक update मिल जाती है तो hypertext markup language के बार में हमें हमें आपे जानने की जग कोशिश करते हैं सबसे प्यादे के hypertext markup language जाओ एक standard markup language है ठीक है फोर किसके लिए web pages को create करने के लिए अगर आपको website मनानी है तो यहाँ पे html का इस्तमाल जागवा करना ही पड़ेगा तो याद रखो html जाओ उसको full form क्या है hypertext markup language उसकी यह full form है ध्यान देंगे जो html है वो web page को create करने के लिए उसके structure के बारे में describe करने के लिए और वहाँ पे जाओ elements की एक series रहती है ठीक है तो वो can describe करता फूरो ज्यान देंगे कि यहां पे देखो HTML जो element होते है वो promises понять की display कैसे करना कंटैंट को ठीक है तो html के elements ही जयो ब्राजर को बताता है कि display आपने जाए कि आपने कैसे करना है कि content को तो अप देखें हमने क्या बताया कि deserved स्टेएमल जाओ कि यहां पर यहां पर यहां पर बहुत सारी जाने को सच करेंगे कि जो लेटेस्ट वर्दन है जो तिम बर्नर्स ली है उनके द्वरा वर्लड वाइड वैब जाओ डिस्कवर किया गया था इन्वेंटिट वर्जन था इस्टेमल का और उसी के साथ तिम बर्नर्स ली जाओ इन्वेंट करते हैं एसट्यामल को 1991 में तो 的чик ढांडेंगे डेवय रेगट जो है ड्राफ्ट करते हैं किको एसट्याल प्रॉस को यह ड्राफ्ट करते हैं 1993 में और याद रहत रखो एसट्य यह याद करता है notre अक गर्ली करता है ata रहे हैree फेल्ड से यह यह और यहाद करता था वो recommendation करता है html 3.2 की उसको invented करता है 1997 में और देखो first world wide web consortium कौन सा बनता है html 3.2 जाओ बनता है ठीक है यह आपको ध्यान देना है आप देखें जो worldwide web recommendation जाओ आती है एक और html 4.01 की वह आपकी आती है 1991 में तो याद रखो first world wide consortium कौन सा था html 3.2 ठीक है और second कौन सा था आपका html 4.01 इसको आपने याद रखना है थोड़ी थोड़ी यहां से आपको जानकारी जोटान जोटानी है इंबर्णर स्वी कौन है वह फादर है html के कौन है फादर है html के आगे देखेगा कि जो worldwide web recommendation था उसने xhtml को 1.0 को भी जाओ recommend जाओ किया था worldwide web consortium है उसने xhtml को भी जाओ 1.0 को जाओ recommend किया था 2000 में एक और याद रखना है कि 2008 में 2008 में 2008 में 2008 में युट्यूह एच येटी wg html आता है जो की एक दिरह से पस्ट पब्लिक ड्राफ्ट था क्या था हो पब्लिक ड्राफ्ट फस्ट पब्लिक ड्राफ्ट तो भर्लिव एट ड़्यूहाँ एटी यहां पर देखने को मिड़ा आपको 2008 में एक और ज्यान देना है वर्ट डवल्यू जी HTML 5 यह एक तरह से living standard आया कब 2012 में ठीक है एक और ज्यान दखना है 2014 में जो latest version है HTML का ठीक है latest version जो 2014 में आया worldwide consortium के recommendation पे वो कौन था था HTML 5 था ठीक है HTML 5 2014 में आया उस तरह से 2016 में worldwide web consortium का जाओ एक candidate recommendation आया candidate recommendation क्या नाम था उसका HTML 5.1 था ठीक है 2016 में उस तरह से देखो 2017 में worldwide web consortium का एक candidate recommendation HTML 5.1 second edition जाओ आता है ठीक है याद रखो 2017 में एक और चीज़े देखने को मिलती है worldwide web की recommendation आती है किसके लिए HTML 5.2 के लिए तो simple इतनी चीज़े आपको याद रखनी है यह dates आपको याद रखनी है HTML से related है तो latest version आपको पता होना अच्छे कि HTML को कौन सा है 2014 का है HTML 5 कौन सा है HTML 5 जो कि recommendation पर किस क्या था worldwide web consortium के recommendation पर देखने को मिलता है आपको ठीक है और पहला worldwide web consortium वो आया था 1997 में कब आया था हो worldwide web consortium पहला 1997 में जिसमें HTML का 3.2 वर्जन आ था किसमें जिसमें HTML का 3.2 वर्जन आ था वो आपका जया हो पहला worldwide web consortium था यह आपको ध्यान देना है अब आगे चलते है थोड़ा सा देखें जो HTML है वो fourth generation language है और उसी तरह देखो HTML क्या है वो standard markup language भी है web pages के लिए और यहाँ पर elements भी आपको देखने को मिलता है और उसको represent कैसे करते हैं tags से represent जाओ करते हैं कैसे represent करते हैं जनरली हमार पास जाओ greater than और smaller than का इस तरह से जाओ सिंबल होता है HTML को define करने के लिए अभी मैं आपको बताऊंगा याई ठीक है अब देखें HTML5 developed by World Wide Web consortium और यहीं आपका जाओ latest version है देखो file extension क्या है HTML की वह है .html और .htm यह file extension है HTML की और hypertext का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर web pages को link किया गया है और उससे क्या बना जा रही है website बना रही है तो website बना जा रही है याद रखो markup language जयो tags को use करती है ठीक है content को define करने के लिए document के अंदर XML is a extensible markup language तो XML क्या है एक तरह से extensible markup language है जो की more than flexible है HTML से और देखो XML जाओ अलोग करती है custom tags को create करने के लिए create कराने के लिए ठीक है और XML जाओ जो text use हो रहा है आपका वो store करने के लिए और करने के लिए data को और देखो यहां पर HTML जो टैक्स है वो डिस्प्ले करने के लिए जाओ होता है data को simple यह चीज़ आपको यहाद रखनी है HTML के बारे में आप थोड़ा सा आगे चलेंगे हम थोड़ा सा यहां पर जाने कोशिच करेंगे HTML के attributes के बारे में simple ध्यान देंगे कि सबसे प्रहाद हम को यहां पर जाओ ध्यान देना एक HTML का हम document यहां पर बनाने जा रहे है HTML document का example दे रहा हूं मैं आपका आपकर अपर HTML document का example दूंगा सबसे प्रहाद रखो कि जब भी हम HTML को start करता है तो इस तरह से greater than का sign बना होना चाहिए और यह आपका sign होना चाहिए और देखो doc type उपर लिखते है ठीक है और यहां पर HTML लिखा आता है यह line complete आपको close फिर second line में यह फिर आपका HTML start होता है फिर आपका head आता है ठीक है फिर आपका जाओ title आता है title close फिर page title आता है फिर आपका जाओ title आपका close हो चुका है ठीक है याद रखो फिर आपका head जब आप close करोगे तो आपको इस तरह से slash sign लगाना है और body last में क्या आएगी body आएगी यहाँ पर ध्यान दो कि हम h1 जो tag है वो first heading के लिए फस्ट heading के लिए आप h1 tag use करोगे जब आप start करोगे तो आपने जाओ यहाँ पर slash नहीं use करना है जब आप खतम करोगे तो h1 के साथ पहले आपने जाओ यहाँ पर लगाना है और देखो पी टैग आप जाओ फस्ट पैराग्राफ के लिए किसके लिए फस्ट पैराग्राफ के लिए पी आप करते हो जब खतम करोगे तो slash लगाना और यहाँ पर पी ठीक है इस तरह से यह आपका डॉक्यूमेंट का जाओ टाइप है एक्जामपल दे रखा है मैंने आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करता हूं कि सबसे पहले तो यहाँ पर हमने डॉक टाइप का इस्तिमार किया क्या है उससी तरह से देखो HTML लिखा हमने आपके इस तरह से यह एक तरह से HTML पेज का जाओ एक रूट अलिमेंट किया रूट अलिमेंट कि आप देखो यहाँ पर कि हमने HTML के नीचे यूज किया है है यहाँ यूज किया है तो यह html पेज की जो इन्फोर्मेशन को करता है इन्फोर्मेशन को जाए करता है उसी तरह से याद रखो फिर हमने यहाँ पर टाइटल यूज किया है क्या यूज किया है तो यहाँ पर ज्यान दो टाइटल में जाओ html 동 चाहरा है ऊ Посê tämä रहा है उससे तरह से हमने आपने डॉक्मेंट बॉडि में में करना है वह आप यहाँ पर करेंगे दोंट डाउन करेंगे टिक coronavirus लिखना है या कोई भी हैंडिंग ढालना है टिक्षि कोई टेबल नहीं कोई बिलिस्ट दाले तो आपके यहाँ पर उसको add करोगे फिर आपके यहाँ रखना है एक ता से लार्ज हेडिंग को जाओ डिफाइन करेंगा क्या रहा हो फॉसको यह डिफाइन करता है और याद रखो पी आपका क्या डिफाइन कर रहा है पर अब को यह आपको पता होना चीह इतना करता है तो यहां पर ज्यान दो यहां पर ज्यान देंगे एक बी आर टैग भी होता है और यह एलिमेंट आपका HTML में होता है जिसमें नो कंटेंट कोई भी कंटेंट नहीं होता वहां पर यूज करते हैं यहां हम और टैमटेंट बहुंता है और फ्रते हैं एंपिले मिट भी बहुता है आहिए अप कि ऑश्रूबय वाट सी बात याद रखेंगे ब्राउजर के बारे में वेब ब्राउजर के बारे में आपने सुने होगे Chrome Firefox Safari इस तब क्या है आपके वैब ब्राउजर है तो वैब ब्राउजर का क्या है कि वह HTML document को रीड करते हैं क्या पर करते हैं रीड करते हैं और उसको वह डिस्प्ले करेंगे क्लेक्टली जाओ डिस्प्ले जाओ करेंगे ठीक है और ध्यान दो वह ब्राउजर नहीं करता है बट उनको वह यूज करता है डिस्प्ले करने को डॉक्युमेंट को डिस्प्ले करने को ठीक है यह आपको ज्यान देना है तो वैब ब्राउजर कि रीड़ देश्टेमल डॉक्युमेट एंड डिस्प्ले दैम क्रेक्ट ली बट ही डू नोट शो डटेक्स यह शो जाओ टेक्स जो जाओ नहीं करता है इसको आपने इतना याद रखना है अब थोड़ा सिंपल इस आपको पता होना अच्छे यह सारी चीज़ है अब यहाँ यहाँ पर याद रखो एच्टी ऐमल में आपने लिंक्स को एड करना है यादे में एटैग आप कर सकते हो लिंक्स को अड करने के लिए ठीक हैं तो यहाँ पर याद रखेंगे जो लिंक्स है वो एक trespass से हैं मोनरी ट्री एफ है अच्छ आरई एफ अन्क है ट्रीच्छ asks प्रोवाइड करते हैं किसके बारे में एडिशनल इन्फोर्मिशन जाओ प्रोवाइड करते हैं आप थोड़ा सा आगे देखेंगे कि अगर आपने एस्टेमल इमेज के लिए एट्रिब्यूट जानना है तो यहां पर आई एमजी टैग आप यूज़ कर सकते हो अगर आप सोर्स फाइल के जवो टैग को जाना चाहते हो तो आप एस आर्सी जवो टैग यूज़ कर सकते हो और अगर आपको अल्टर्नेटिव टेक्स्ट का आपको यहां पर जो जो आपको एक्जाम में आती वहीं बता रहा हूं अब याद रखना है कि HTML जयो केस सेंसिटिव नहीं है अब यहाद रहना है आप यहाद रखो कुछ एट्रिब्यूट लिखा रहा हूं आपको एक तो एक बता रहा है यह पर लिंक को डिफाइन करता है आपने कोई यूट्यूब का लिंक जाओ देखा होगा तो वह क्या है वह एक हाइपर लिंक है यह एक रिप्यों से है किससे ए अत्रिब्यूटस है हर ये एफ दो ईन्वर्ट गॉमाー lobb mismo Lif a dot com एक यह क्या है यह पूरा का पूरा क्या है इक हाइपर लिंक है तो इसको कौन सा एक लिफीं कर रहा है ए एट्रिप्यूट, कौन सा एट्रिप्यूट, तो इससी तरह से दूसरा जाद रखना है आपको जो source file को specify करता है ठीके, वो आपका है src attribute, कौन सा है वो src attribute, मैंने आपको अभी ये बता दिये है, और भी बता रहा हूं मैं आपको src attribute तो आई एम जी तो इमेज के लिए यूज करते हैं वही आप विड्ट के लिए यूज करते हैं तेक है याद रखना है और यह जो इमेज होगी वह पिक्सल में जाओ शो करते हैं एल्टी जो एट्रिब्यूट है वह आपका अल्टरनेटिव टेक्स्ट के लिए यूज होता है याद रखना है जब इमेज आपके किसी कारण से डिस्प्ले नहीं हो पाती है तो आप वहाँ पर अल्टरनेटिव टेक्स्ट का यूज करते हो ठी रखें एक और याद रखना है आपने style अट्रिब्यूट भी बहुत्ता रहे ताइल अध्रिब्यूट तो स्टाइल एट्रिब्यूट मैं आपको याखने आपके ओलैमेंन्ट में यहां पर style attribute में आता है एक और याद रखना है लैंग attribute लैंग attribute में आप language language तो यहां पर HTML को define करने के लिए वहां पर language की जूरत हो तो यहां पर language यहां पर यहां पर यहां पर country code भी जाओ आप और डिस्प्टेई कर सकते हो language code में लैंग attribute में ठीक है यह आपको ध्यान देना है जैसे कि आपके याद रखना है जैसे आपने इन इंग्लेंड यूएस इस तरह से आपको याद रखना है कि आपके जाओ पूरा क्या है कंट्री कोड और आपका language attribute है यहाँ पर देखो जो फर्स्ट टू क्रेक्टर है वो डिफाइन कर रहे हैं लैंग्वेज को इंग्लिश को और यहाद रखो एक और है टाइटल एट्रिबूट टाइटल एट्रिबूट जो यहाँ पर जो भी इंफोर्मेशन आपने डिस्प्ले की है उसके टाइटल को डिनोट करते हैं तो यहाँ पर याद रहना है और जितने भी एट्रिबूट्स हैं उसके लिए आप क्या यूज करोगे lowercase use करोगे क्या use करोगे lowercase आप use करोगे small content items में आप जाओ उसको लिख होगे जितने भी attributes है अगर आपको text को bold करना है text को bold करना है तो आप यहाँ पे B attribute उसकरोगे ठीक है और एक आपको याँ दखना है insert line break आपको करना है line break करना है insert करना है तो यहाँ पे BR आप use करोगे एक और चीज़ आपको याँ दखनी है ठीक है अगर आपको insert image करनी है तो आप IMG याफिर source file आप याइड कर सकते हो इसको आपने अच्छे से याँ दखना है जैसे background हो गया background के लिए background के लिए यहाँ यहाँ यूज कर सकते है MARQUE ठीक है बीजी कलर यह आप यूज कर सकते है ठीक है अगर आपको horizontal ruler यूज करना है तो आप HR attribute यूज कर सकते हो यह आपको याद रहना है आप देखो data source के लिए data asrc attribute कहा है यूज कर सकते हो आपने data को bind करना है तो आप यहाँ पर data asrc यूज कर सकते हो attribute ठीक है अगर आपको select attribute यूज करे हो तो यहाँ पर तो यहाँ पर create जो drop down box होता है वो आप create कर सकते हो ठीक है यह आपको ध्यान देना है ठीक है तो यहाँ पर जैसे mail को आपने send करना है तो आप sending mail करें html में a के साथ href attribute और साथ साथ में mail to ठीक है at the rate be attribute इस तरह साथ यहाँ एड़ कर सकते हो attributes काफी सारे attributes हैं लेकिन जो important थे आपको वो मैंने आपको बता दिये अभी के लिए तो फिलार इतना ही है कल फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिंद जैभात आपका दिन शुभ हो कोई बी चीछ समन याई हो तो प्लिस कमेंट सेक्शन में जुरूर पूछें और आज के वीडियो बसकत रही है थैंक्यू and have a nice day